सुप्रभातम। श्रीमद् भगवद गीता के गीता का सार नामक वर्ग में आप सभी भक्त वृंदों का हार्दिक स्वागत, वंदन, चंदन व अभिनंदन। प्रत्येक दिन की भांति आज भी हम लोग श्रीमद् भगवद गीता के स्वर्णिम श्लोक का रसास्वादन करेंगे और इसे के तत्व को आत्मसात कर जीवन के लक्ष्य की प्राप्ति सुगमता व सरलता से करेंगे। आइए इसमें पूर्ण समर्पण के साथ भाग लें। अनुद्वेगकरं वाक्यं सत्यं प्रियहितं च यत्। स्वाध्याया अभ्यसनं चैव वाङ्मयं तप उच्यते। एक बार और दोहराएंगे। अनुद्वेगकरं वाक्यं सत्यं प्रियहितं च यत्। स्वाध्याया अभ्यसनं चैव वाङ्मयं तप उच्यते। प्रमाण श्रीमद् भगवद गीता अध्याय सत्रह श्लोक पंद्रह। शब्दार्थ अनुद्वेग कर्म मीन्स क्षुब्ध न करने वाले। वाक्यम का अर्थ यहाँ पे है शब्द, सत्यम का अर्थ है सच्चे, प्रिय का अर्थ है प्रिय, हितम का अर्थ है लाभप्रद, च का अर्थ है भी, यत का हिंदी अर्थ है जो, स्वाध्याय का अर्थ है वैदिक अध्ययन का, अभ्यसनम का अर्थ है अभ्यास, च का अर्थ है भी, एव का अर्थ है निश्चय ही, वाक का अर्थ है मयम, वांगमयम का अर्थ है यहाँ पर वाणी की या वाकमयम जिसे हम समझ सकते हैं, वाणी की। तपह का अर्थ है तपस्या, उच्चते का अर्थ है कही जाती है। अनुवाद, सच्चे, भाने वाले, हितकर तथा अन्यों को क्षुब्ध न करने वाले वाक्य बोलना और वैदिक साहित्य का नियमित पारायण करना, यही वाणी की तपस्या है। आइए इसका रसास्वादन हम अंग्रेजी भाषा में भी करें। The essence of Shrimad Bhagavad Gita. अनुद्वेगकरं वाक्यं सत्यं प्रियहितं च यत् स्वाध्याया अभ्यसनं चैव वाङ्मयं तप उच्यते। वर्ड मीनिंग, अनुद्वेग कर्म means not agitating, vakyam means words, satyam means truthful, priya means dear, hitam means beneficial, cha means also, yat means which, swadhyaya means of Vedic study, abhyasanam means practice, cha means also, ev means certainly, vangmayam means of the voice, tapah means austerity, uchyate means is said to be. Now come to learn its English translation.
That is, austerity of speech consists in speaking words that are truthful, pleasing, beneficial, and not agitating to others, and also in regularly reciting Vedic literature. All glories to Srimad Bhagavad Gita, all glories, all glories to Guru and Gauranga.